दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब भी आम लोग कंप्यूटर जी के इस से रिलेटेड इंपोर्टेंट चालिश कोश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एक्षाम से रेल बे गुरूप डी एससी यूप पुलिस लिख पाल और आने वाले सभी परतियोगता पर इक्षा के लिए काफी इंपोर्टेंट है तो दोस्तों यह टोटल जो चालिश कोश्चन है आप इनमें से कितने कोश्चन जो है सही कर पाते हैं अपना स्कूर जो है कमेंड बॉक्स में जरूर बाता है और वीडियो पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानि जो घंटी का निसान है इससे जरूर अन करते हैं ठीक है तो चले सुरू करते हैं देखे यहां पर हमारा पहला कोश्चन दिया गया है वह हाड़वेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आम तोर पर कॉम्प्यूटर का ब्रेन कहा जाता है तो कॉम्प्यूटर का ब्रेन किसे बोला जाता है तो यह बोला जाता है CPU को ठीक है CPU को कॉम्प्यूटर का तिमाग बोला जाता है CPU की बात करें तो इसका फुल फर्म क्या होता है तो देखे इसका फुल फर्म होता है Central Processing Unit आपको याद रखना है Central Processing Unit जो होता है यह CPU का full-form होता है ठीका answer हो जायेगा CR question number 2 कि सी प्रगराम में Bog निम्नीलेख्ट में से क्या होता है तो देखिये Bak जो होता है computer की भाषा में तो किसी program में इसको क्या बोला जाता है error ठीक है computer में किसी program में error जो होता है उसको computer क्या बहुत जाता है याद रखना है आपको क्या बहुतर की बहुता में जो है इसको बॉल जाता है ठीक है तो आंसर हो जाएगा बीक पुश्चान नमबर थार्ड है निमने लेखित में से कौन सा computer को telephone line का परियोग करके data अंतरित करने की अनुमति देता है तो देखी ये है modem ठीक है, modem जो होता है, ये computer को telephone line का परियोग करके data अंतरित करने की जो है, अनुमति देता है तो answer हो जाएगा C, question number 4 है पहला सक्रियात्मक, electronic, आंकिया computer कौन सा है देखी ये very important question है बहुत बार ये question एक जाव में पुछा गया है पहला संक्रियात्मक electronic अंकिया computer कौन सा है तो ये है एनियक ठीक है आपको याद रखना है कौन सा है एनियक है तो answer हो जाएगा question है question number 5 है निमनलेखित में से कौन सा www www का सही रूप है तो देखे इसका full form आपको बताना है तो देखे www का जो full form होता है World Wide Wave जो होता है वर्ड वाइड वैड वेब जो है इसका full form होता है answer वो चाहेगा इसके अलाबा जो हम बात करें कि www का विसकार किसने किया था तो देखे इसके जो अभिस्कारक है उनका नाम है team, team बर बर नार्सली ठीक है team बर नार्सली जुए इनका नाम है इनों हने यह ड़ ड़लुड ड़लु के मतलब अभिसकारक है ठीक है question number six है computer system के किस भाग को भावतिक ग्रूप से इसपर्स किया जा सकता है तो देखिए डेटा को भौती ग्रूप से इसपर्स नहीं किया जा सकता है अपरेटिंग सिस्टम को भी नहीं किया जा सकता है ठीक है और सब्टवेर को भी नहीं किया जा सकता है तो आंसर हो जाएगा option C hardware ठीक है hardware जो होता है उसको इसपर्स किया जा सकता है ठीक है, question number 7 है निमने लेखेत उत्पादों में से कौन सा उत्पाद है Pentium Brand के नाम से जाना जाता है Pentium Brand के नाम से किसको जाना जाता है तो Micro Processor, ठीक है Micro Processor जो होता है उसको Pentium Brand के नाम से जाना जाता है Computer में जो Processor छोटा जो micro processor होता है उसको micro processor बोला जाता है ठीक है question number 8 है www के अभिस्कारक था था संस्थापक कौन है तो देखिए तो हमने पिछले question में बताया था कि इसके अभिस्कारक और संस्थापक जो है उनका नाम है team bernardsley ठीक है team bernardsley जो है इनके संस्थापक है answer हो चाएगा यह question number 9 है निमनलेखित में से कौन से सूचना परदोई की सब्दावली नहीं है तो देखिए correct answer C हो चाएगा प्रकास भंडारण जो है यह सूचना परदोई की सब्दावली नहीं है बाकी तीनो है cyber space upload और modem तीनो ही जो है सूचना परदोई की सब्दावली है question number 2 है पहला संक्रियात्मक के electronic अंकिया 쉬 ignore computer है पहला संक्रियास्मक electronic अंकिया only computer है तो कौन सा है तो यह है इनियक थीक है यह नियक जो है पहला संक्रियात्मक electronic अंकिया nightsal computer है ठीक है answer हो चाएगा भी यह question repeat हो गया कूश्चन number 11 आनुपाम निमनलेखित में से क्या है अनुपाम निमने लेखित में से क्या है तो अनुपाम जो है यह सूपर कॉम्प्यूटर है ठीक है आपको याद रखना है क्या है सूपर कॉम्प्यूटर है अंसर हो जाएगा B, कुश्चन नमबर 12 है भारत में बिक्सित पॉरम सूपर कम्प्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था भारत में विक्सित परम सूपर कम्प्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था तो C-DAC ने किया था ठीक है C-DAC ने जो है भारत में विक्सित परम सूपर कम्प्यूटर का जो है मतलब इसका विकास किया था अंसर हो जाएगा अपसने कुछ्चेंट नम्बर 13 है कॉंपिटरड डाटा के चोटी काई कौन सी है देखं़े यह भी बहुत बढद कर्द कुछितन है कोंपिटर डाटा के सबसे चोटी काई कुछा ऑफ हो 받아 Apple होती है ठीक है निमनलेखित में से कौन से भासा परमाडू अनुसंधान के अंदर द्वारा बिक्सित सूपर कॉम्प्यूटर पर यूचना है तो देखिए है अनुपम ठीक है अंसर हो जाएगा D कुशन नमबर 15 है एक कॉम्प्यूटर की असमिर्थी समाने तौर से कीलो बाइट अत्वा मेगा बाइट के रूप में ब्यवक्त किया जाता है एक बाइट बना होता है तो एक बाइट जो बना होता है वो आठ दुईधारी यॉंकों का बना होता है अंसर हो जाएगा ये कुछिजन नमबर 16 है इस्पायम निम्ने लिखित में से किस बीषय से समबंधित सब्द है और देखिए ये कम्प्यूटर के बीषय से समबंधित सब्द है आंसर हो जाएगा ये कुछिजन नमबर 17 है डाटा के प्रेशन की गती को मापने के लिए समानतप परियुकत एकाक यानि यूनिट कौन सा है डाटा के प्रेशण की गतिको मापने के लिए समानतप परियुकत एकाक यानि यूनिट कौन सा है तो देखिए ये है Been 32nd याद रखणा है क्या है? Been 32nd है Answer हो जाएगा C Question No.18 है इंस्ट्रॉक्शन से के उस समों को क्या कहा जाता है जो कम्प्यूटर को बताता है कि क्या करना है तो देखे इसको कहा जाता है प्रोग्राम ठीक है इस्ट्रॉक्शन के उस समों को क्या कहा जाता है जो कम्प्यूटर को बताता है क्या करना है तो प्रोग्राम इसको बोला जा आपको याद रखना है कौन सा है TCS question number 20 है जब कोई computer कोई करमादेश लागू करता है तो वा करमादेश कहाँ पर अटक जाता है तो यह अटक जाता है RAM ठीक है RAM में अटक जाता है RAM की full form की बात करें तो इसका जो full form होता है random access memory ठीक है random access memory जो इसका full form होता है answer हो चाहेगा question number 21 है computer की अस्थाई अस्मृति को क्या कहा जाता है computer की अस्थाई अस्मृति को क्या कहा जाता है तो देखे इसको बोला जाता है ROM क्या बोला जाता है ROM इसकी full form क्या होती है read read only memory ठीक है read only memory जो इसका full form होता है READ ठीक है read only memory जो है इसका फुल्फम होता है आपको याद रखना है आंसर वो चाहेगा option B question number 22 है निमने लगए तुम एसे कौन निर्गम उपकरण नहीं है कौन सा इस मेसे जो है निर्गम उपकरण नहीं है तो यह है प्रकासित लचन अभी गयाता ठीक है प्रकासित लचन अभी गयाता जो है निर्गम उपकरण नहीं है आंसर हो चाहेगा C question number 23 है प्राथम कॉम्प्यूटर भासा कौन से बिक्सित की गई थे तो यह है ठीक है फ्राथम कॉम्प्यूटर भासा बिक्सित की गई थे आंसर हो चाहेगा C question number 24 है computer के लिए IC चीप आम तर पर किसके बनाय जाते हैं computer के लिए IC जो चीप बनाय जाता है आम तर पर किसके बनाय जाते हैं तो देखी यह बनाय जाते हैं silicon के ठीक है आपको याद रखना किसके silicon के बनाय जाते हैं answer हो चाहेगा B question number 25 है निमने लिखित में से कौन सा CRT का हिस्सा नहीं है CRT का हिस्सा जो है इस में से कौन सा नहीं है तो gas plasma CRT का हिस्सा नहीं है ठीक है बाकि यह तीनो फासपर, प्रपट, छाया, अच्छाद और electron gun ठीक है यहाँ पर यह तीनो जो है CRT के हिस्सा है laser printer में कौन सा एक laser प्रकार परिउक्त होता है तो यह और देचालक laser जो है परिउक्त होता है answer हो चाहेगा C question number 27 है प्राथम computer का निर्माड किसने किया था तो आप सभी को पता ही है कि पहला computer जो है Charles Bebez ने इसका निर्माड किया था Charles Bebez को जो है computer का जनक ठीक है computer का जनक यानि पितामा हो कहा जाता है याद रखना है आपको ठीक है question number 28 है आधने computer का लगु रूप करण संभा हो सका है निमनलेखित मैंसे किस के परियोग से तो किस के परियोग से हो सका है तो यह समाकलित परिपत चीफ के परियोग से जो है यह आधने computer का लगु रूप करण जो है संभा हो सका है answer हो जाएगा question number 29 है किसी आकडा संचय में Ricardo का ब्रिक्षकार संचय क्या कहलाता है तो देखे यह कहलाता है सिनेडी बध माडल क्या कहलाता है सिनेडी बध माडल कहलाता है answer हो जाएगा question number 30 है निमने लेखित में से कौन computer आकडों की तूटिया परदरसित करता है तो यह bug ठीक है bug परदरसित करता है answer हो जाएगा question number 31 है निमने लेखित में से कौन सा एक यह अंत्र समागरी नहीं है तो प्रचालनत अंत्र ठीक है प्रचालनत अंत्र जो है यह यह अंत्र कंप्यूटर के संबंध में यह मतलब कोई यह अंत्र समागरी नहीं है याद रखना है answer बचाएगा D printer keyboard और माउस तीनों ही जो है य कॉम्प्यूटर के संबंध में यह अंत्र समागरी है ठीक है जब कोई कॉम्प्यूटर के चोटे से चेत्र में बीना telephone तारों के प्रस Πर जोड़ दिया जाता है उससे क्या काहा जाता है तो देखिँ उसे बोला जाताइ स्थानिया चेत्र नेट्वर्क क्या बोला जाता है चेतर नेटवर्क जो है बोला जाता है, अंसर हो जाएगा B, कुश्चन नम्बर 33 है, IC चीपों का निर्माड किया जाता है, तो सेमिकंडक्टर से, ठीक है, सेमिकंडक्टर से किया जाता है, अंसर हो जाएगा B, आज कल सबसे अधिक परियोग होने वाली निवेस युक्ति यानि input device कौन सी है तो यह है mouse ठीक है आज कल सबसे अधिक परियोग होने वाली निवेस युक्ति यानि input device कौन सी है तो mouse जो है सबसे अधिक परियोग किया जाता है input device है यह ठीक है सबसे अधिक की जो है इसका उपयोग किया जाता है तो माउस है ठीक है पद MB निमनलेखित में से किसके लिए परियोग किया जाता है तो ये मेगा बाइट्स के लिए जो है इसका परियोग किया जाता है मेगा बाइट्स याद रखना है आपको आंसर हो जाएगा भी Q. 36 है मूल निवेस निर्गम परणाली यानि Basic Input-Output System कम्प्योटर में विद्यमान रहती है तो ये विद्यमान रहती है याद रिचिक अभिगम अभिगम एस्मृती में याद रिचिक अभिगम एस्मृती में ये विद्यमान रहती है अंसर हो जाएगा B तो कम्प्योटर को टेलिफोन लाइन से मोडम जोड़ता है ठीक है मोडम जोड़ता है अंसर हो जाएगा B Q. 39 है कम्प्योटर की भासा में एक बाइट में कितने बाइट होते है कम्प्योटर की भासा में एक मेगा बाइट में तो आंसर हो चाहेगा B सूपर कम्प्यूटर के लिए सब्द लंबाई का पारस यानी रेंज कितना होता है तो 64 बिट तक होता है ठीक है सूपर कम्प्यूटर के लिए सब्द लंबाई का पारस यानी रेंज कितना होता है 64 बिट तक होता है अंसर हो जाएगा C, question number 40 है, computer virus के वाल एक परकार का software है, जो मुख्यता नस्ट करता है, तो मुख्यता ये किसको नस्ट करता है, प्रोग्रामों को, ठीक है, computer virus के वाल एक परकार का software है, जो मुख्यता नस्ट करता है, तो प्रोग्रामों को नस्ट करता है, answer हो जाएगा C, उसक बहुत बर यह question एक्जाम में पुछा गया है हर एक्जाम में यह question जो है सबसे ज्यादा question मतलब यह पूछा जाता है ठीक है dot matrix ठीक है तो dot matrix जो यह printer का एक परकार है ठीक है किसका परकार है printer का याद रखना है आपको अंसर हो जाएगा C तो दोस्तों यह था computer से संबंधित महतपूर 40 question I hope कि यह वीडियो पसंद आय रहेगा पसंद आतो वीडियो को like जरू करें ठीक है वीडियो को like जरू करें और अपने दोस्तों में इसे share भी